Hello guys, I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम करने वाले हैं BESC-134 block 4 unit 17, जो कि हमारा last chapter है, analysis of quantitative data part 2। तो आइए शुरू करते हैं। तो इसके इंट्रोडक्शन में सबसे पहले ये बताया गया कि जब भी हम जो डाटा होती है ना, अगर हम उसको एक वेरिएबल, अगर हर इंडिविजुअल का अलग-अलग वेरिएबल बना रहे हैं ना, मतलब एक एक इंडिविजुअल का एक वेरिएबल है, ठीक है, तो उसको यूनिवेरि-, यूनिवेरिएट डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं। और अगर हम दो वेरिएबल की बात करें, ठीक है, मतलब हर इंडिविजुअल के हम दो अलग वेरिएबल बना रहे हैं, तो उस स्टडी को एक वो उसको एक जॉइंट प्रेजेंटेशन का नाम देंगे, मतलब काइंड ऑफ जॉइंट प्रेजेंटेशन होगा जिसको बाइवेरिएट डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं, ठीक है। तो हम आते हैं द कंसेप्ट ऑफ कोरिलेशन पे। तो इसका मतलब ये है कि जब भी चेंज होता है, मतलब एक वेरिएबल में, एक वेरिएबल में अगर हम कुछ भी चेंजेस करते हैं तो वो अगर दूसरे वेरिएबल से रिलेटेड है और उसमें भी चेंज आ रहा है। फॉर सपोज मैंने, अ, दो कॉलम बनाया हुआ और एक के चेंज करने से दूसरे कॉलम में भी चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है, तो उसको बोलते हैं कोरिलेशन, ठीक है। अब ये रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसमें हम दो पेयर ऑफ वेरिएबल्स की बात कर रहे होते हैं, जहाँ पे हम उसकी डायरेक्शन, उसकी इंटेंसिटी की बात करते हैं और उनके बीच का रिलेशन क्या है इसको लेके बात करते हैं, ठीक है। अब आते हैं टाइप्स ऑफ कोरिलेशन पे। तो सबसे पहला पॉजिटिव कोरिलेशन। तो जो भी दो पेयर्ड वेरिएबल्स है, ठीक है, अगर वो सेम डायरेक्शन में मतलब वेरी कर रहा है, ठीक है, मतलब चेंज के साथ, मतलब सेम डायरेक्शन में जा रहा है जैसे ही चेंज हो रही है, ठीक है, दोनों में, तो इसका मतलब है कि अगर एक इंक्रीज़ हो रहा है तो दूसरा भी इंक्रीज़ हो रहा है, और दू-, वही दूसरी तरफ अगर एक डिक्रीज़ हो रहा है मतलब कम हो रहा है तो दूसरा भी कम होगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं पॉजिटिव कोरिलेशन। फॉर एग्जांपल अगर आप स्टडी हैबिट्स और अचीवमेंट की बात करें कि अगर आप जितना ज़्यादा पढ़ोगे, जितना अच्छे तरीके से फोकस होके पढ़ोगे, उतना ज़्यादा बेटर अचीवमेंट होगी, और अगर आप नहीं पढ़ते हो तो अचीवमेंट नहीं होगी, राइट। तो इसको पॉजिटिव कोरिलेशन बोलते हैं, ठीक है। अब आते हैं नेगेटिव कोरिलेशन पे। तो दो वेरिएबल्स अगर वेरी करते हैं एक दूसरे से अलग-अलग डायरेक्शन में, मतलब दोनों अलग डायरेक्शन में मूव करते हैं, मतलब अगर एक बढ़ता है तो दूसरा कम होता है, एक बढ़ कम होता है तो दूसरा बढ़ता है, ऐसे होगा, ठीक है। For suppose price of goods and its supply की बात करें, मतलब जो किसी भी एक पर्टिकुलर सामान का प्राइस बढ़ता है अगर सप्लाई कम होती है, और प्राइस गिरती है अगर सप्लाई ज़्यादा होता है, राइट। तो ये इसको बोलते हैं नेगेटिव कोरिलेशन, ठीक है। अब आते हैं जीरो कोरिलेशन पे। तो जब किसी भी दो वेरिएबल्स के बीच में कोई भी रिलेशनशिप एस्टेब्लिश नहीं किया जाता, आपको कोई भी रिलेशनशिप नहीं देखती है, मतलब जब आप एक में चेंज करोगे तो उसका इफेक्ट दूसरे में नहीं पड़ेगा, ठीक है, वो उसका अलग पैटर्न होगा एंड पहले वाला का अलग पैटर्न होगा। फॉर सपोज किसी भी चाइल्ड का जो एक बंदा है या मतलब जो एक बच्चा है उसका जो वेट होता है और उसकी जो इंटेलिजेंस लेवल होती है, इसके बीच में कोई रिलेशन नहीं है, राइट। हो सकता है कि एक, अ, बच्चा बहुत ही स्निंकी है, मतलब पतला है, एंड देन फिर भी उसका इंटेलिजेंस लेवल बहुत ज़्यादा है, या हो सकता है कि पतला है उसका इंटेलिजेंस लेवल नहीं है, या मोटा है, नहीं, तो मतलब ये कि किसी भी चाइल्ड का जो वेट होता है ना, उसका जो वज़न होता है, वो कभी भी उसका इंटेलिजेंस लेवल तय नहीं करता। तो इसको बोलते हैं ज़ीरो ज़ीरो कोरिलेशन, ठीक है। हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, that is coefficient of correlation and interpretation. तो जो डिग्री ऑफ रिलेशन होती है ना दो वेरिएबल्स के बीच में, उसको क्वांटिटेटिवली मेजर किया जाता है, मतलब आप उसको मेज़र कर सकते हो इन टर्म्स ऑफ नंबर, आप उसको मेज़र कर सकते हो, ठीक है। तो उसको जो भी जो भी वेरिएबल्स का जो मेज़रमेंट होगा, मतलब उनके बीच के रिलेशनशिप का जो मेज़रमेंट होगा, अगर आप उसको कर पा रहे हो क्वांटिटेटिवली, तो उसको बोलते हैं, उसको टर्म दिया गया है कि कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन, ठीक है। अब इसका एक कंस्टेंट वैल्यू होता है, लाइक इसका जो सिंबल बताया गया है वो कि आर है या तो रो, ठीक है। रो आपको मैथ में पढ़ाया गया होगा तो I guess आपको पता होगा। एंड देन इंटरप्रिटेशन, अगर हम उसके इंटरप्रिटेशन की बात करते हैं तो उसको एक वर्बल डिस्क्रिप्शन से हम उसको इंटरप्रेट करते हैं, ठीक है। हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, that is method of computing coefficient of correlation. तो इसमें सबसे पहला है rank order coefficient of correlation और स्पीयरमैन्स रैंक ऑर्डर, ठीक है। इसमें ये बताया गया ना कि जब भी जो डाटा होता है अगर वो ऑर्डिनल स्केल पे, मतलब जब हम रैंक्स को फॉर सपोज हम एग्जांपल लेते हैं रैंक्स कैलकुलेट कर रहे हैं, तो रैंक्स को कैलकुलेट करने की डिफरेंट चीज़ें हो सकती है। लाइक हो सकता है कि आप उसके इंटेलिजेंस बेसिस पे कर रहे हो, उसकी हार्डवर्क पे कर रहे हो, या फिर उसको कितने मार्क्स मिले उसके बेसिस पे हो रही है, ठीक है। तो इसकी कैटेगरी वाइज हो सकती है, ठीक है। तो मतलब जब भी जो कोरिलेशन होती है रैंक्स के बीच में, जो भी इंडिविजुअल को असाइन की जाती है, वो अगर दो ट्रेट्स या दो एट्रीब्यूट्स दो कॉलम में बताया गया, दो भागों में बांटा गया, तो दैट इज़ कॉल, तो वो होता है, ठीक है, rank order coefficient of correlation, ठीक है। तो जो प्रोसीजर है कि किस तरीके से आप असाइन करते हो रैंक, वो आपको डिटेल्स जो भी फॉर्म होते हैं ना कैलकुलेटिव फॉर्म, वो आपको टेक्स्ट बुक में मिल जाएंगे, तो आप देख सकते हो वहाँ से, ठीक है। हम आते हैं नेक्स्ट वाले पे, that is Pearson product moment coefficient of correlation. तो ये तब किया जाता है जब, तो ये तब निकाला जाता है जब जो डाटा ऑफ वेरिएबल्स होती है जो हमारे पास, ठीक है, जो स्कोर्स के फॉर्म में होगा, अगर हम उसको किसी भी मीनिंगफुल वे में रिप्रेजेंट कर रहे हैं या डिटरमाइन कर रहे हैं तो वो होगा ये वाली, ठीक है। तो इसके अलग अलग वेज होते हैं कैलकुलेशन के। सबसे पहला डिविएशन स्कोर मेथड, मैं आपको टेक्स्ट बुक से समझा देती हूँ बिकॉज वहाँ पर स्टेप्स दिए हुए हैं, आपको ईजी होगा देखने में, ठीक है। सी तो आप ये चेक कर सकते हो यहाँ पे कि जहाँ पे हर टर्म्स की ये फॉर्मूला है जो आपको ये दिख रहा होगा, ये फॉर्मूला है हमारी। एंड देन यहाँ पे उसके सारे की किसको बोलते हैं, आर एक्स वाई को correlation coefficient between X and Y बोलते हैं। देन एक्स को हम रिप्रेजेंट करते हैं डिविएशन ऑफ फर्स्ट वेरिएबल जो भी हमारा होता है, तो उसके लिए। तो ये सारे टर्म्स हैं जो आपको देख सकते हो। एंड देन आपको ये, uh, मतलब ये एक group of twelve student has been administer intelligence and creativity test, they obtain scores are given in the following table, calculate Pearson product moment coefficient of correlation.
तो इसका एग्जाम्पल भी आपको यहाँ पे दिया हुआ है सोल्यूशन के साथ, जो कि आप चेक कर सकते हो, ठीक है। मेरे को नहीं लगता कि एक्सप्लेन करने की रिक्वायरमेंट है, बिकॉज ऑब्वियसली कैलकुलेशन है तो आप खुद समझ सकते हो वो चीज़ें, ठीक है। मैंने पिछले वीडियो में भी बोला था मेरी मैथ बहुत वीक है, तो don't ask me for calculation, ठीक है। देन हम आते हैं नेक्स्ट पे, that is computation of R by row scale, row score method, sorry. तो इस वाले में जो हमारी वैल्यूज़ होती है, ठीक है, जो भी हम निकालते हैं, मतलब इस रो स्कोर मेथड में जो भी वैल्यू ऑफ डिविएशन होती है उसको आपको रो स्कोर फॉर्म में डिराइव करना है या फिर दिखाना है, ठीक है। तो आप अगर अगर इसके कैल-, कैलकुलेशन की देखें ना तो उसका आप ये फॉर्मूला जो दिया हुआ है यहाँ पे R is equal to N and these, ठीक है, ये फॉर्मूला का आप यूज़ करके कैलकुलेट कर सकते हो इस चीज़ को, ठीक है। आज मुझे जहाँ तक पता है ना, आपके IGNOU की मतलब जो भी एग्ज़ाम्स होते हैं मुश्किल से एक कैलकुलेशन आएगा, आ, हाँ राइट, मुश्किल से एक कैलकुलेशन आएगा। तो आपको अगर बहुत प्रॉब्लम है ना कैलकुलेशन में तो आप मत करो, मतलब मैं ये नहीं बोल रही कि करो ही मत, बट अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो मत करो, और नहीं है प्रॉब्लम तो बिंदास करो, क्योंकि बेहतर हो गया आपके लिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है जिसके थ्रू आप डिटेल्स में समझ सकते हो कि इन्होंने कैलकुलेट कैसे किया, ये सारे कैलकुलेटिंग स्टेप्स भी आपको असाइन किए गए कि किस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हो ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। Then the next is comparison between rank order correlation and product moment correlation. तो ये दोनों के बीच का कंपैरिजन दिया हुआ है। सबसे पहले अगर हम रैंक ऑर्डर कोरिलेशन की बात करें तो उसको रो, रो के जो ग्रीक लेटर है हमारा उससे डिनोट किया जाता है, वहीं पे प्रोडक्ट मोमेंट कोरिलेशन को आर से डिनोट किया जाता है। अगर हम रैंक ऑर्डर कोरिलेशन की बात करते हैं तो वो छोटे साइज जो कि तीस आप बोल सकते हैं सैंपल, उतने तक के लिए ही एप्लीकेबल होती है, वो बाइवेरिएट होती है, फ्री डिस्ट्रीब्यूशन होती है, मतलब बाइवेरिएट जहाँ पे हम दो चीज़ों को, दो वेरिएबल्स की चीज़ें देखते हैं, ठीक है, जो मैंने इससे पहले एक्सप्लेन करी थी वो आएगा इसके अंदर में। देन इसको नॉन पैरामेट्रिक टेक्निक्स यूज़ किया जाता है, इसमें कोई पैरामीटर्स नहीं होता, जो डेटा होती है वो ऑर्डिनल स्केल में होनी चाहिए, ठीक है। एंड देन जो सिग्निफिकेंस होती है रो का, ठीक है, उसमें हम सर्टेन नहीं होते किसी भी चीज़ को लेके, मतलब जो रिलेशन होती है उनके बीच का, मतलब जो भी वेरिएबल्स के बीच का रिलेशन होगा वो असर्टेन होगा, ठीक है, उसका कोई भी सर्टेनिटी नहीं होगी। देन उसको कोई भी रिग्रेशन या प्रेडिक्शन आप नहीं कर सकते हो पहले से, क्योंकि वो सर्टेन ही नहीं है तो आप प्रेडिक्ट कैसे करोगे, राइट। तो ये सारी पॉइंट्स होती है। वही अगर हम प्रोडक्ट मोमेंट कोरिलेशन की बात करें तो एप्लीकेबल होती है छोटे या फिर लार्ज सैंपल। आप छोटे सैम्पल्स के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हो, अगर आपका लार्ज सैंपल है तो आप उसके लिए भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और ये भी बाइवेरिएट लीनियर डिस्ट्रीब्यूशन में यूज़ होती है। इसको एक पैरामेट्रिक टेक्निक यूज़ किया जाता है, जैसे कि इससे पहले वाले में पैरामीटर्स नहीं होते थे, बट यहाँ पे पैरामीटर्स होती है कि किस तरीके की टेक्निक्स को आपको यूज़ करना है कोरिलेशन डिराइव करने के लिए, ठीक है। देन जो डाटा होती है वो इंटरवल स्केल पे होती है, और जो सिग्निफिकेंस होती है वो स्टैटिस्टिकल इन्फ्रेंस होते हैं, मतलब स्टैटिस्टिक में आप उसको डिफाइन कर सकते हो या फिर आ, उसको प्रेजेंट कर सकते हो। हाँ राइट, ये सही है। देन इसको प्रेडिक्शन पर्पस के लिए भी यूज़ किया जाता है, बिकॉज इसमें हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं, बिकॉज ऐसा कुछ नहीं है, असर्टेनिटी नहीं है, तो सर्टेन होता है कि क्या चीज़ें आने वाली हैं, आपको स्टेटिस्टिकल चीज़ें मिल जाएंगी, तो इसलिए ये भी कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, ठीक है। हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। तो नेक्स्ट है हमारा नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व। अब ये बेस होती है हमारे लॉ ऑफ प्रोबेबिलिटी पे, ठीक है, कि प्रोबेबिलिटी है कि होगा नहीं होगा ऐसे। तो इसका एक बेल शेप होता है, जो बेल शेप कर्व होता है, जो इसका कर्व बनता है ना, वो बेल शेप का आपको दिखेगा, ठीक है। जहाँ पे तीन मेजर्स, जो three measures of central tendency होती है हमारी, मीन, मीडियन एंड मोड, ठीक है, ये एक पॉइंट पे फॉल करती है, ठीक है। अगर हम इसकी आ, मतलब जो प्रॉपर्टीज़ की बात करें, ठीक है, तो जो कर्व होगी आपको सिमेट्रिकल मिलेगी, बेल शेप होगी ऑब्वियसली। देन नॉर्मल कर्व जो होता है ना वो बायलेटरल होगी, ठीक है, दो फॉर्म में। देन जो मीन है हमारा, मीडियन एंड मोड, ये सेम पॉइंट पे आके रुकेगी, मतलब सेम पॉइंट पे होगी। और जो मैक्सिमम ऑर्डिनेट होती है, ठीक है, वो सेंटर पे ही ऑकर हो सकती है, वो कहीं और साइड में नहीं हो सकती, मतलब ना ही लेफ्ट साइड ना ही राइट साइड ना अप या डाउन, ठीक है, वो आपको सेंटर पे ही मिलेगी। देन जो मीन और मीडियम के बीच में वो इक्वी डिस्टेंस होगा, ठीक है, इन दोनों से। और हमारा curve S asymptotic, wait wait wait, asymptotic, इसका मीनिंग आप नॉर्मली बोल सकते हो कि जिसका कोई मतलब एंडिंग नहीं होता, ठीक है, वैसे उसको बोलते हैं, ठीक है। तो जो कर्व होगी उसकी एंडिंग प्रॉपर नहीं होगी, ठीक है, वो इनफाइनाइट होगा। हाँ, ये बेस्ट वर्ड है, वो काइंड ऑफ इनफाइनाइट होगा, ठीक है। देन ये यूनी मॉडल होती है, इसका स्मूथ कर्व होता है, जो कर्व होता है उसमें आपको कुछ भी ऐसी आ, टूटना नहीं दिखेगा, बीच में कोई ब्रेक नहीं होगा, वो बहुत ही स्मूथ होता है, ठीक है। और जो टोटल एरिया होता है एनपीसी का वो डिवाइडेड होते हैं दो मतलब स्टैंडर्ड डिविएशंस में और ट्रांसफॉर्म रो डाटा स्टैंडर्ड स्कोर्स में, उसको दो चीज़ें में की गई है। आप डिटेल्स जो मतलब इसका जो एक्सप्लेनेशन होगा, एक्सप्लेनेशन नहीं बोलूँगी, इसके जो भी कैलकुलेशंस होगी वो आपको टेक्स्ट बुक में मिल जाएंगी, ठीक है। I am really sorry for this. Then the next is deviation from normality, ठीक है। अब इसके दो वेज होते हैं, ठीक है, जहाँ पे हम डिस्ट्रीब्यूशन को डिवेट कर सकते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से। सबसे पहला लैक ऑफ सिमेट्री, जिसको हम स्क्यू के नाम से भी जानते हैं, एंड देन दूसरा है पॉइंटीनेस, जिसको कर्टोसिस भी बोलते हैं। तो जो डिविएशंस होते हैं नॉर्मलसी से, उसको अलग अलग चीज़ों में मतलब इसको मेज़र कर सकते हैं। सबसे पहले हम स्क्यूनेस की बात करते हैं, ठीक है। हमारी जो एनपीसी होती है, ठीक है, वो अगर स्कैटर हुई है सिमेट्रिकली, मतलब फैली हुई है, ठीक है, सिमेट्रिकली अराउंड इट्स मीन, मतलब मीन जो कि सेंटर पे है, ठीक है, तो ये चीज़ें होती है, मतलब समटाइम स्प्रेड दोनों इक्वल होती है, बट कई बार ऐसा होता है कि इक्वल नहीं होती है। तो अगर जो मीन के दोनों साइड के जो पार्ट है, दोनों साइड के, ठीक है, अगर वो इक्वल नहीं है एक दूसरे से तो उसको स्क्यूनेस बोलेंगे, ठीक है। अब इसको मेज़र कर सकते हैं, अगर हम इसको मेज़र करते हैं तो three mean minus median by standard deviation, ये आपका फॉर्मूला होता है जिसको आप यूज़ करके इसको निकाल सकते हो, ठीक है। वही अगर हम कुर्तोसिस की बात करते हैं तो वो डिफाइन करते हैं कि जो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन होगा, ठीक है, जो स्टैंडर्ड मतलब जो भी डिस्ट्रीब्यूशन हम कर रहे हैं टेबल में, वो अगर पॉइंटी है, जितना ज़्यादा पॉइंटी है उतना ज़्यादा उसको, मतलब ये सिर्फ पॉइंटीनेस को दिखाता है कि कितना पॉइंटेड है वो, ठीक है। तो ये मेज़र करता है कि डाटा आपका हेवी टेल्ड है या फिर लाइट टेल्ड है, ठीक है, ज़्यादा पॉइंटेड है या फिर कम पॉइंटेड है, काइंड ऑफ ऐसे, मतलब जो हमारा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होगा उससे हम कंपेयर करेंगे एंड देन वो डिफाइन करेगा कि हमारा हेवी टेल्ड है या लाइट टेल्ड है, ठीक है। देन हम आते हैं application of normal probability curve. तो सबसे पहले तो ये कि मतलब जो नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व है उसका एप्लीकेशन कब होता है, मतलब कब हम करते हैं उसका एप्लीकेशन। तो सबसे पहला जो भी अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूशंस होते हैं उसको कंपेयर करने में बहुत काम आता है, मतलब सबसे ज़्यादा यूज़ टेक्निक है। दूसरा, अगर हम किसी भी पर्पस के अकॉर्डिंग ग्रुप कर रहे हैं किसी भी डिस्ट्रीब्यूशन को, ठीक है, उसको ग्रुपिंग दे रहे हैं, तो उसके लिए नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व बहुत काम आएगा। एंड देन द थर्ड चीज़ इज़ जो परसेंटेज होती है केसेस का नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में, वो एक लिमिट तक होती है, ठीक है, विद इन एक लिमिट, एक लिमिट आपने सेट कर दी है, देन उसकी परसेंटेज ऑफ केसेस आपको निकालने हैं, तो उस चीज़ को डिटरमाइन करने के लिए भी नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व बहुत ही काम आने वाला है, ठीक है। तो ओवरऑल इस चैप्टर में यही था, ज़्यादा कुछ नहीं है। मैंने आपको ऊपर ऊपर मतलब मेन फंदा एक्सप्लेन कर दिया। ऑब्वियसली डिटेल्स यूट्यूब चैनल पे पॉसिबल नहीं है, आप ये बहुत अच्छे से जानते हो, तो इसलिए मैंने आपको ओवरऑल आइडिया दे दिया जिसके थ्रू आप एग्जाम में खुद से चीज़ें देख सकते हो। आप फॉर्मूलाज वगैरह देख लेना याद से, बिकॉज उसमें प्रॉब्लम हो सकती है। आप कैलकुलेशन देख लेना एक बार, आपको वहाँ पे प्रोसेस भी दिया होगा टेक्स्ट बुक में, तो आपको प्रॉब्लम तो नहीं आनी चाहिए। वैसे अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है या कुछ भी डाउट होता है इस चीज़ से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं आपको बता दूँगी। notes आपको हमारे telegram channel पे मिल जाएगा। आई होप आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाएगा इस पेपर का। तो all the best and thank you, bye bye, take care.